रिक्सासाद बिग्यान पार्ट सी छेत्र में क्या योगदान दिया गया दाइब ने किरसी छेत्र में इसे ब्रदहे कई से जन्संख्य के बढ़ती गहीं तो सब भीन अब खाने पीने की जो चीजे गें हुँँ चावल ये सब जो होती खाने की चीजे होती ही दाल ते तो इनकी आवश्कता बढ़ने लगी ठीक है तो इनको पूर्ति करना पुराने उक्रणों की सहता से संभव नहीं था तो किस्ति के छेत्र में बैग्यानिक आवश्कार किस्ति के अविश्कारों। अभिश्कारों जैसे ट्रेक्टर ट्रेक्टर और अच्छे प्रकार के हल लोचाने तरेक्टर अच्छे परकार के हल ट्यूफ ओल तूब बेन केट नासिक दबाएं केट नासिक दबाओं उनत कोटी के बीज उनत कोटी के बीज राशानिक उर्वराओं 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 आधी के प्लियोक से कर्सी उपज में पर्याप्त व्रद्धिय हुई है कर्सी के छित्र में बेंग्यानी अभिश्कारों जैसे ट्रेक्टर अच्छे से परकार के हाल ट्यूब बैल कि इतना शक दवाई हुआ उनत कोटी के बीज एवा में आशानिक उर्वराओं आधी के प्रियोक कर्सी उपज में पर्याप्त व्रद्धिय हुई है ठीक है तो यह दो था कर्सी के छेत्र में क्या योगदान रहा है विज्ञान का ठीक है और अगला कुश्चन है इधन विज्ञान के द्वारा बूंग फिज्ञान के द्वारा अजफन इंधन कोन्य कोन्य क्यों किया गए है ल आजल में इंधन कोछल्डन से इपिलेब्द की रहे बिज्ञान के द्वारा आदफनी की इन्थन कौन-कौन से उपलग्ड किये गए हैं यह को प्राचीन काल में प्राचीन काल में पेल की सुखी पत्ती पेल की सुखी पत्ती गोबर से तरियार कंडे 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 यह को पला कहा जाता है लकडी कोईला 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 मुठ्टी का तेल मुठ्टी का तेल इन्थन के प्रमक्ष रहत है परन्त विज्ञान के अभिश्कारों के द्वारा सब्सक्राइब के अभिश्कारों के द्वारा आप्lect युद्वान मत्यूं लपीजी या यह रसोई गैस है लपीजी को हम कह सकते हैं को जीर रसोई गैस यह खाना पकाने विकामाती है अलपीजी रसोई गैस और जैसे इंधन इंधनों का कि बड़े प्यमाने पर उतकादन हो रहा है वोडे मेловर उत्माथन हो रहा है डिक ए से गाड़ा चला जाती है डीजल से ट्रकी बस चलाए जाती है और जो आ प्रकाल का और इससे जो है किया जाता है रसोई गैस के घरों में जो कैसे चला जाती है रसोई गैस चला जाती है ठीक है तो लखली उप्ला इनकी चलाने की अरूद कि नहीं है